Hello everyone, welcome back to TINA classes. आज हम बात करेंगे super TET practice set series की, जो कि UP TET, C TET, M TET सभी टीचर्स एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। आप सभी स्टडी तो करते हैं लेकिन प्रैक्टिस सेट लगाना भूल जाते हैं, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इससे आप अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन को चेक कर सकते हैं और आने वाले एग्जाम में अच्छा स्कोर भी करेंगे। फ्रेंड्स, आप सभी प्रैक्टिस सेट पर ज़रूर फोकस करें। हम आपके लिए आज प्रैक्टिस सेट अपलोड करेंगे। अगर आप सब चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें और अपने सभी फ्रेंड्स तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन सभी की स्टडी में हेल्प मिल सके।
क्वेश्चन फर्स्ट, एचआईवी सूक्ष्म जीवों के किस वर्ग से संबंधित है? ऑप्शन ए जीवाणु, ऑप्शन बी विषाणु, option C mycoplasma, option D viroids. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर सकते हैं। I hope आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी विषाणु। क्वेश्चन सेकंड, किण्वन की प्रक्रिया में कौन सा सूक्ष्म जीव उपयोगी है? Option A yeast, option B Penicillium, option C Clostridium, option D Rhizopus. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर सकते हैं। I hope आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है option A yeast. Question third, African निद्रालु रोग फैलाने वाले प्रोटोजोआ का नाम क्या है? Option A Entamoeba, option B Leishmania, option C amoeba, option D Trypanosoma. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर सकते हैं। I hope आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है option number D Trypanosoma. Question four, मनुष्य में दो जीवाणु जनित रोगों के नाम हैं। Polio, TB option A, option B हैजा polio, option C TB influenza, option D हैजा टिटेनस। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। I hope आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी हैजा टिटेनस। क्वेश्चन फिफ्थ, निम्न में से किस विषाणु द्वारा स्वाइन फ्लू फैलता है? Option A H two N two, option B H one N one, option C H I V, option D rhino विषाणु। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। I hope आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option B H one N one. Question six, लगातार बैठकर काम करने वाले कर्मचारी को कौन सा रोग हो सकता है? ऑप्शन ए पीठ दर्द, कमर दर्द, ऑप्शन बी कंधों में दर्द, ऑप्शन सी रीढ़ की हड्डी का टेढ़ा होना, ऑप्शन डी ये सभी। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें।
I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी। Question seven, vitamin B twelve की कमी के लक्षण क्या हैं? Option A cheilosis, option B glossitis, option C dermatitis, option D ये सभी। आप सब अपने आंसर्स को गेस करें। I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ये सभी। क्वेश्चन एट, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? Option A rickets, option B haemorrhage, option C दोनों ए और बी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका correct answer option A rickets. Question nine, निम्न में से किस विटामिन की कमी से रक्त का बहना नहीं रुकता है? Option A vitamin C, option B vitamin K, option C vitamin B, option D इनमें से कोई नहीं। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा option B vitamin K. Question number ten, पालक की पत्तियां किस खनिज तत्व का स्रोत हैं? Option A copper, option B magnesium, option C calcium, option D iron. आप सभी अपने अपने आंसर्स को गेस कर लें। I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा option D iron. Question number eleven, मनुष्य में नेत्रों के संचालन के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? Option A vitamin K, option B vitamin B twelve, option C vitamin A, option D vitamin E. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा option C vitamin A. Question twelve, cyanocobalamin नामक विटामिन किस नाम से जाना जाता है? Option A vitamin B six, option B B twelve, option C B nine, option D B one. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। I hope आपने आंसर गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा option B vitamin B twelve. Question thirteen, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया? Option A 1955, option B 1989, option C 1987, option D 1972। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। I hope आपने I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी 1972।
क्वेश्चन 14, किस वैज्ञानिक ने जीव मंडल शब्द के स्थान पर पारिस्थितिकी मंडल शब्द का प्रयोग किया? आपके ऑप्शंस हैं option A Cole, option B Ernst, option C John Ray, option D इन सभी ने। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने अपना आंसर गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए कोल। क्वेश्चन 15, हरित गृह प्रभाव वाली गैस कौन सी है? Option A C H four, option B C O two, option C N two O, option D ये सभी। आप सब अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी। क्वेश्चन 16, गैंडों के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए गिर राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन बी काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन सी कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन डी दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन 17, मृदा प्रदूषण के प्रमुख कारक बताइए। ऑप्शन ए अम्लीय वर्षा, ऑप्शन बी कीटनाशक का उपयोग, ऑप्शन सी परमाणु परीक्षण, ऑप्शन डी ये सभी। आप सब अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी। क्वेश्चन नंबर 18, वन संरक्षण संबंधित कानून भारत में कब लागू हुआ? Option A 1996, option B 1987, option C 1980, option D इनमें से कोई नहीं। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी 1980। क्वेश्चन 19, निम्न में से कौन द्वितीय प्रदूषक है? Option A PAN, option B C F C, option C carbon dioxide, option D N two O. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए पैन। क्वेश्चन 20, निम्न में से कौन आईयूसीएन की सहयोगी संस्था है? Option A F W W, option B W W F, option C F A A, option D ये सभी। आप सब अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option B W W F. Thank you for watching.